पथरीयत हाना अंतरगत ग्राम के द्रहों में जमीनी विवार के चलते अक्टूवर माहे में एक हत्या का मामला सामने आया था जिसमें मृतक गोकल विश्व करमा के परीजनों के बताया नुसार आठ लोगों पर हत्या का मामला पंजी वद्ध किया गया था उक्त मामले में पुलिस द्वारा पांच आरोपियों को गरपतार किया जा चुका है लेकिन तीन आरोपी अब तक फरार बताय जा रहे हैं जिनकी गरपतारी की मांग को लेकर मरतक गोकल विश्व करमा के परीजन जिला कलेक्टरेट दमुह के सामने धरने पर बैठे हुए है परीजनों का कहना है कि फरार आरोपियों द्वारा हम सभी को मानसक रूप से परिशान किया जा रहा है एवाम राजी नावा के लिए दवाव बनाये जा रहा है परीजनों ने सहायता रासी की मांग करते हुए उक्त आरूपियों के अवेद्ध नर्मानों पर अतिक्रमन हटाने की मांग की है बता दें की 7 नमंबर को मिलतक के परीजनों द्वारा दमुह कलेक्टर को एकावेदन सौप कर कार्यवाहिना होने पर धर्ना प्लदल्शन की जानकारी पूरू में ही दे दी गई थी दे गोड़़्े मनीश जेन, दी जेन है, इनकी तैन ममुह कहते है बहरो रहा है हमाई के घ्यरड्र स्पार भार है हम इसलिए आए को मारी बच्चा बत्ती न इसकूंँजा पर रहे है है नकुछ कर पर रहे है हम लोग हो देशा दम ख़ाई जा रही हैं हम लोग छोटे परीबार से हैं वह बहुत परिसान है हमानि भाई यह इंसाम मेले सहायता राशी परदान हो बहें और यह नारूपियों, इस जल्ली से जली गिराफतार करें इनके घर गिराए जाए जो अब जगाओं पे घर बनाएं और भी हम लोगों परिसान करना है। यह तक्तिया लेकर क्यों बैठे हैं यहां पे अगर आपकी मांग पूरी नहीं हो त्यों आगे क्या करेंगे आपको यहीं बैठी राएंगे पूपियासी बैठेंगे जिनकी बाई की हत्य होई तो उनका नाम किया है। पूरी नहीं हो रहे हम लोग नहीं हटेंगे चाहा हमों रहता हिया यहां कचू भी हो जाए। सासानी को जवाब दाल रहे हैं लोग नहीं हटेंगे। अभी कोई अधिकारी आया है।